नमस्कार, Evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। झारखंड में आज से खुल गए छः से ऊपर के प्राइवेट स्कूल। झारखंड के कई प्राइवेट स्कूल आज सोमवार से खुल गए हैं। बता दें रांची में भी कुछ स्कूल खुल गए हैं, जबकि कुछ स्कूल कल से खुलेंगे। सरकारी विद्यालयों में कक्षा छः से आठवीं तक की पढ़ाई इस सप्ताह शुरू हो जाएगी। बता दें झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में सोमवार को दिशा निर्देश जारी होगा। स्कूलों में 24 सितंबर तक कक्षा शुरू होने की संभावना है। वहीं कक्षा संचालन की तैयारी को लेकर स्कूलों को तीन से चार दिनों का समय दिया जाएगा। बता दें झारखंड की हेमंत सरकार ने छठी से आठवीं कक्षा तक की ऑफलाइन पढ़ाई शुरू करने की अनुमति दिए जाने के बाद राजधानी रांची के निजी स्कूल में इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। एयर इंडिया की रांची हैदराबाद विमान सेवा आज से शुरू। हवाई सफ़र करने वालों के लिए खुशखबरी है। बता दें रांची से हैदराबाद का सफ़र आराम से कर सकेंगे। एयर इंडिया की ओर से सेवा आज से शुरू की जा रही है। एयर इंडिया का विमान सप्ताह में दो बार रांची से हैदराबाद के लिए उड़ान भरेगा। बता दें सोमवार व बुधवार को रांची से हैदराबाद के लिए विमान उड़ान भरेगा। एयर इंडिया की रांची से हैदराबाद विमान सेवा सोमवार से शुरू हो रही है। विमान दिल्ली से शाम चार बजकर चालीस मिनट पर उड़ान भरेगा और सप्ताह में दो दिन रांची होकर हैदराबाद जाएगा। रांची में 19 नवंबर को हो सकता है Bharat New Zealand T twenty match. Jharkhand के क्रिकेट प्रेमियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें झारखंड की राजधानी रांची के JSCA international cricket stadium में भारत और न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जा सकता है। जेएससीए के सचिव संजय सहाय की माने तो उन्नीस नवंबर को भारत और न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी मुकाबला रांची में हो सकता है। जेएससीए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में उन्नीस नवंबर को भारत और न्यूजीलैंड के बीच टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जा सकता है। झारखंड की उत्पाद नीति दूसरे राज्यों के लिए बना मॉडल। झारखंड सरकार की नई उत्पाद नीति देश के अन्य राज्यों के लिए मॉडल बन गई है। बता दें दूसरे राज्य भी झारखंड की तर्ज पर अपने उत्पाद नीति में बदलाव कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल ने झारखंड मॉडल को अपने राज्य में लागू कर दिया है। वहीं पश्चिम बंगाल सरकार ने 16 सितंबर को अपनी उत्पाद नीति में बदलाव के संबंधित अधिसूचना जारी भी कर दी है। अब सरकार की संस्था West Bengal State Beverage Corporation से लेकर शराब का थोक व्यापारी निजी हाथों में सौंपने जाएगा। वहीं झारखंड की तरह वहां भी मुनाफा का निर्धारित प्रतिशत कॉरपोरेशन के संचालन के लिए रखने का प्रावधान किया गया है। वहीं उड़ीसा सरकार भी झारखंड की तर्ज पर उत्पादन नीति में बदलाव की तैयारी करने जा रही है।
झारखंड के शिक्षक अपने मनपसंद स्थान पर ले सकते हैं ट्रांसफर। राज्य के प्राथमिक से लेकर प्लस टू शिक्षकों तक के स्थानांतरण को लेकर नियमावली में संशोधन का ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है। बता दें, नियमावली में संशोधन को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता में गठित कमेटी ने अपनी रिपोर्ट शिक्षा सचिव को सौंप दी है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव की सहमति के बाद संशोधित नियमावली तैयार की जाएगी। बता दें, नियमावली को शिक्षा मंत्री के सहमति के लिए भेजा जाएगा। इसके बाद नियमावली विधि व कार्मिक विभाग को भेजी जाएगी। इन विभागों की सहमति के बाद नियमावली को कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा। नियमावली संशोधन के लिए आवश्यक प्रक्रिया जल्द पूरी की जाएगी। नियमावली संशोधन में अंतर जिला स्थानांतरण को लेकर फिर से उन्नीस सौ चौरानवे के नियमावली के प्रावधानों को लागू करने का सुझाव दिया गया है। झारखंड में अब आईटी एक्ट की धारा छियासठ ए के तहत दर्ज नहीं होगा केस। झारखंड के किसी भी थाने में अब पुलिस आईटी एक्ट की धारा छियासठ ए के तहत केस दर्ज नहीं कर सकेगी, क्योंकि यह धारा निरस्त कर दी गई है। बता दें, गृह मंत्रालय और पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर एडीजी सीआईडी प्रशांत कुमार सिंह ने सभी जिलों के एसपी को इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। इसमें सभी एसपी को जानकारी दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट में आवेदन के माध्यम से इस बात को संज्ञान में लाया गया कि कुछ पुलिस पदाधिकारी अभी भी छियासठ ए में केस दर्ज कर रहे हैं। इसे सुप्रीम कोर्ट ने गंभीरता से लिया है, इसलिए सभी थानों को यह जानकारी दी जाए कि वह उक्त धारा में केस दर्ज नहीं करे। इसके साथ ही ऐसा करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की जाए। झारखंड में कमजोर हुआ कोरोना। राज्य में कोरोना की दूसरी लहर में शुरू हुआ कोरोना का प्रसार अब थम गया है। बता दें, 18 सितंबर को जारी स्वास्थ्य विभाग की कोरोना बुलेटिन के अनुसार राज्य में साप्ताहिक संक्रमण वृद्धि दर शून्य फीसदी हो गई है, जबकि 60 दिन पहले यह आंकड़ा जीरो पॉइंट जीरो एक फीसदी था। राज्य में अप्रैल के दौरान कोरोना की दूसरी लहर जब चरम पर थी, साप्ताहिक संक्रमण वृद्धि दर दो पॉइंट छः एक फीसदी तक पहुंच गई थी। वहीं देश की साप्ताहिक संक्रमण वृद्धि दर की बात करें तो 60 दिन पहले यह जीरो पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत थी और अभी जीरो पॉइंट जीरो सात फीसदी है। राज्य में एक्टिव केस भी कम होकर तीन से दो अंक में पहुंच गया है। विधायक ढुलू महतो और जलेश्वर के समर्थकों के बीच झड़प, नौ घायल। बाघमारा विधायक ढुलू महतो एवं झारखंड प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष जलेश्वर महतो के समर्थक मजदूरों के बीच रविवार अपराह्न तीन बजे हिंसक झड़प हो गई। बता दें, बीसीसीएल ब्लॉक दो क्षेत्र का नदखुरकी कोल डंप रण क्षेत्र में तब्दील हो गया। लगभग घंटे भर तक दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई। दोनों तरफ से जमकर लाठी डंडे चले और पथराव हुआ। घटना में ढुलू महतो के साथ व जलेश्वर महतो के दो समर्थक घायल हो गए।
विधानसभा की प्राकलन समिति पहुंचेगी लोहरदगा। झारखंड विधानसभा की प्राकलन समिति सोमवार को लोहरदगा पहुंचेगी। बता दें, प्राकलन समिति के सभापति दीपक बिरुआ के साथ सदस्यों में वैद्यनाथ राम, नारायण दास, अम्बा प्रसाद एवं लंबोदर महतो लोहरदगा आएंगे। इस दौरान समिति लोहरदगा जिला परिषद में अधिकारियों के साथ बैठक कर योजनाओं की समीक्षा करेंगे। बैठक को बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है, जिसमें विकास कार्यों की समीक्षा की जा सकती है। हाल के समय में लोहरदगा में कई विधानसभा समितियों का आना हुआ है। यंग इंडिया के बोल कार्यक्रम से कांग्रेस करेगी प्रवक्ताओं का चयन। झारखंड प्रदेश युवा कांग्रेस ने यंग इंडिया बोल प्रोग्राम लॉन्च किया है। झारखंड प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष कुमार गौरव, प्रदेश सोशल मीडिया इंचार्ज अभय तिवारी और यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुबोध हरितवाल द्वारा इसका लॉन्च किया गया। मौके पर प्रदेश अध्यक्ष कुमार गौरव ने कहा, भारतीय युवा कांग्रेस हमारे प्रदेश के होनहार प्रवक्ताओं को एक मंच दे रही है, जिसके माध्यम से वह अपनी बात रख सकेंगे और जन सरोकार से जुड़े मुद्दों को जन जन तक पहुंचा सकेंगे। 2020 में घरेलू हिंसा के आंकड़े हुए कम। महिलाओं को उसका पति मारता पीटता है तो उसे घरेलू हिंसा कहते हैं, लेकिन वही महिला अपने पति द्वारा मानसिक, शारीरिक, मौखिक तथा आर्थिक रूप से प्रताड़ित होती है तो कोई उसे हिंसा नहीं कहता, बल्कि पति पत्नी के आपस की बात कहा जाता है। बता दें, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक झारखंड में महिलाओं के खिलाफ अपराध के छिहत्तर सौ तीस मामले सामने आए हैं। इनमें से आठ सौ सत्तावन मामले घरेलू हिंसा के हैं। हालांकि वर्ष 2019 के मुकाबले 2020 में इन मामलों में गिरावट हुई है। बता दें, 2019 में घरेलू हिंसा के 1426 मामले सामने आए थे, जो साल 2020 में घटकर आठ सौ सत्तावन हो गए। लोहरदगा डीओ के खिलाफ कार्रवाई की मांग। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ ने शिक्षकों को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के आदेश के विरुद्ध प्रोन्नति देने वाले लोहरदगा के जिला शिक्षा पदाधिकारी अखिलेश चौधरी से स्पष्टीकरण पूछे जाने को सही बताया है। बता दें, संघ ने जिला शिक्षा पदाधिकारी के विरुद्ध कार्रवाई की भी मांग की है। संघ ने कहा है कि जिला शिक्षा पदाधिकारी अखिलेश चौधरी ने नियम विरुद्ध कार्यशैली पर विभाग को तत्काल अंकुश लगाना चाहिए। धनबाद पहुंची कोयला मंत्रालय की टीम। झरिया कोयला क्षेत्र में भूमिगत आग से कोकिल कोल की ग्रेडिंग खराब हो रही है। बता दें, यह देश के लिए बड़ा नुकसान है। जिस कोयले के आयात पर सालाना एक लाख करोड़ से ज़्यादा विदेशी मुद्रा खर्च की जा रही है, उस रकम को बचाया जा सकता है। बता दें, सुरक्षा के साथ साथ झरिया पुनर्वास देश की अर्थव्यवस्था से भी जुड़ा है। केंद्र स्थिति को लेकर गंभीर है। रिपोर्ट के अनुसार आग से अरबों का कोयला जलकर राख हो रहा है तो कोयले की ग्रेडिंग भी प्रभावित हो रही है। इस वजह से कोयले की कम कीमत मिल रही है।
रूपा तिर्की मौत मामला। रांची के साहेबगंज की दिवंगत महिला थानेदार रूपा तिर्की की मौत की जांच को लेकर सीबीआई की टीम रेस में है। बता दें, सीबीआई की टीम इस मामले में रांची में कैंप कर जांच शुरू कर चुकी है। रूपा के पिता देवानंद उरांव, बहन उर्मिला उरांव समेत अन्य परिजनों का बयान ले चुकी है। बता दें, सीबीआई ने इस मामले में एक राजनेता का वीडियो टेप भी हासिल किया है। 27 मिनट के इस वीडियो टेप में राजनेता पैसे का प्रलोभन देते दिख रहे हैं। वीडियो की रॉ कॉपी सीबीआई को सौंप दी गई है। इस वीडियो में राजनेता परिजनों से सीबीआई जांच की मांग नहीं करने देने की बात कर रहे हैं। बता दें, साहिबगंज महिला थाना में दर्ज कुछ मामलों से जुड़े कागजात भी सीबीआई ने हासिल किए हैं। नक्सलियों का स्थापना दिवस सप्ताह शुरू। 21 से 28 सितंबर तक मनाया जाने वाला भाकपा माओवादी नक्सलियों का स्थापना दिवस सप्ताह आज रात 12 बजे से प्रारंभ हो जाएगा। बता दें, इस स्थापना सप्ताह को लेकर पुलिस मुख्यालय द्वारा प्रभावित सभी जिलों की पुलिस के साथ साथ रेलवे को भी सतर्क व अलर्ट रहने को कहा गया है। स्थापना सप्ताह के दौरान नक्सली हिंसक घटनाओं को अंजाम देने की कोशिश कर सकते हैं। इस क्रम में वह घात लगाकर पुलिस टीम, रेलवे ट्रैक, सरकारी भवनों व संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने की निरंतर कोशिश में लगे रहते हैं। गढ़वा जिले के मुस्कैनी पहाड़ पर पोटास का भंडार। झारखंड के गढ़वा जिले के भवनाथपुर के विभिन्न क्षेत्रों में geological survey of India survey कर रहा है। बता दें, ड्रिलिंग के माध्यम से हो रहे इस सर्वे के बाद भवनाथपुर के मुस्कैनी पहाड़ में पोटास के भंडार होने का पता चला है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसकी जानकारी राज्य सरकार को दी है। भूतत्व विभाग के निदेशक विजय ओझा ने इसकी पुष्टि की है। बता दें, पोटास का उपयोग मुख्यतः कृषि कार्य में बतौर खाद के रूप में होता है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाएं, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.